हलो फ्रेंद्स कैसे हैं आप सभी लोग मैं आज आपको दिखाने चाहरी हूँ मामा आर्थ के कुछ प्रोडक्ट्स यह आजकल मार्केट में चाहे हुआ है और आप भी कही ना कहीं कन्फ्यूज होंगे इसको पर्जिस करें या नहीं इसके सारे प्रोडक्ट सारे स्किन टाइप्स के लिए नहीं है इसलिए मैं आपको बताना चाहूँगी कि कौन सा प्रोडक्ट आप ले सकते हैं जिससे आपका मनी वेस्ट ना हो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ आज के वीडियो में सबसे पहला प्रोडक्ट इनका अगर आपकी skin oily है तो आप इसको जरूर यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर आपकी skin type dry है तो आप इसे बिल्कुल यूज़ न करें आपकी skin को यह और जदा रफ बना देगा इसलिए for oily skin it's really good next product पर आते हैं next product है इनका opton face wash यह basically turmeric के साथ है और इसमें scrub मिला हुआ है अगर आपको लगता है कि यह face wash है तो आपको बिल्कुल गलत लगता है मुझे लगता है personally यह एक scrub है यह कोई face wash नहीं है इसमें कोई भी जाग नहीं बनता है तो अगर आप इसको जाग और face wash की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको please ना purchase करें क्योंकि यह साड़े 300 रोपे का है नेक्स प्रोड़क्ट मैं इनको आपको दिखाती हूँ oil free moisturizer यह सच में बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है मैंने session pouch लेया था लेकिन यह बहुत अच्छा है आपकी oily skin के लिए लेकिन अगर आपकी skin dry है तो आप इसको ना खरीदे नेक्स प्रोड़क्ट है इनका rice water shampoo यह आप के बालों को और जादा oily बना देगा और आपके लिए wastage of money हो जाएगा for dry hairs it's really really good next आपको मैं इनका दिखाती हो product है onion hair mask onion hair mask really good यह बहुत अच्छा है आपकी hairs की growth के लिए hair fall के लिए control करते hair fall को आप इसको definitely purchase कर सकते हैं यह हर hair type के लिए काम करते हैं